नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की यह वीडियो भारत के प्रमुख लोक नृत्य और शास्त्रीय नृत्य पर आधारित है। देखिए दोस्तों, इस टॉपिक से भारत के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में एक से लेकर दो प्रश्न जरूर पूछा जाता है, इसलिए आज के इस वीडियो में भारत के प्रमुख classical dance और folk dance से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, कथकली किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? इसका सही जवाब है केरल। कथकली केरल का शास्त्रीय नृत्य है। कथकली से संबंधित इमेज आप लोग देख सकते हैं। कथकली केरल का 500 साल पुराना शास्त्रीय नृत्य है। मलयालम में कथकली का अर्थ है कहानी, नाटक। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, कुचिपुड़ी किस राज्य की नृत्य शैली है? इसका सही जवाब है कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश की नृत्य शैली है। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। कुचिपुड़ी से संबंधित इमेज आप लोग देख सकते हैं। कुचिपुड़ी एक पारंपरिक भारतीय शास्त्रीय नृत्य प्रारूप है जिसकी उत्पत्ति आंध्र प्रदेश से हुई थी। यह एक अभिव्यंजक नृत्य प्रारूप है जो नृत्य, संगीत और नाटक का संगम है। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, मोहिनीअट्टम किस राज्य का नृत्य है? इसका सही जवाब है केरल। मोहिनीअट्टम केरल राज्य का नृत्य है। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। मोहिनीअट्टम से संबंधित इमेज आप लोग देख सकते हैं। मोहिनीअट्टम केरल के सबसे प्राचीन नृत्य रूपों में से एक है। मलयालम में इसका अर्थ है युवती का नृत्य। मोहिनीअट्टम का अर्थ है युवती का नृत्य। मोहिनीअट्टम कथकली और भरतनाट्यम का मिश्रण है। इसे विशेष रूप से केवल महिलाओं द्वारा अकेले या समूह में किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, किस शास्त्रीय नृत्य में मुखौटे का प्रयोग किया जाता है? इसका सही जवाब है कथकली। कथकली एक शास्त्रीय नृत्य है, इसमें मुखौटे का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पर कथकली से संबंधित इमेज आप लोग देख सकते हैं। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, केरल के एक भारतीय शास्त्रीय नृत्य रूप कथकली में जीवंत मुखौटा और परिधानों का उपयोग किया जाता है। कथकली केरल का एक शास्त्रीय नृत्य है। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं।
भरतनाट्यम किस राज्य का प्रमुख नृत्य है? इसका सही जवाब है तमिलनाडु। भरतनाट्यम तमिलनाडु का प्रमुख नृत्य है। डी ऑप्शन राइट है। भरतनाट्यम से संबंधित इमेज आप लोग देख सकते हैं, इसकी व्याख्या देख लेते हैं। भरतनाट्यम तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है। यह सबसे पुराना भारतीय शास्त्रीय नृत्य है। इसकी उत्पत्ति सैकड़ों साल पहले तमिलनाडु में हुई थी। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, कथक कहाँ की नृत्य शैली है? इसका सही जवाब है उत्तर भारत। कथक उत्तर भारत की प्रमुख नृत्य शैली है। डी ऑप्शन राइट है। कथक से संबंधित इमेज आप लोग देख सकते हैं। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। कथक नृत्य उत्तर भारतीय शास्त्रीय नृत्य है। कथक शब्द का अर्थ है कथा को नृत्य रूप से कथन करना। प्राचीन काल में कथक को कुशिलव के नाम से जाना जाता था। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, बिहू कहाँ का प्रमुख लोक नृत्य है? इसका सही जवाब है असम। बिहू असम का प्रमुख लोक नृत्य है। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। बिहू से संबंधित इमेज आप लोग देख सकते हैं। इसकी व्याख्या की बात करते हैं। बिहू नृत्य असम के कचारी व कछारी जनजातियों में प्रचलित है। यह वर्ष में तीन बार आयोजित किया जाता है। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं। रऊफ लोक नृत्य का संबंध है। इसका सही जवाब है जम्मू कश्मीर। रऊफ लोक नृत्य का संबंध जम्मू कश्मीर से है। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। रऊफ लोक नृत्य से संबंधित इमेज आप लोग देख सकते हैं। इसकी व्याख्या की बात करते हैं। यह जम्मू कश्मीर राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है। इसमें ग्रामीण स्त्रियां दो पंक्तियों में आमने सामने खड़ी होकर एक दूसरे के गले में अपनी बाहें डालकर नृत्य करती हैं। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, गरबा कहाँ का लोक नृत्य है? इसका सही जवाब है गरबा गुजरात राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। गरबा से संबंधित इमेज आप लोग देख सकते हैं। इसकी व्याख्या की बात करते हैं। यह गुजरात राज्य में प्रचलित स्त्रियों का लोक नृत्य नवरात्रि के अवसर पर आयोजित किया जाता है। इसमें मिट्टी के एक छिद्रयुक्त घड़े में दीपक रखकर उसके चारों ओर गोल घेरा बनाकर तथा माथे पर दीपक युक्त मिट्टी का पात्र रखकर नृत्य किया जाता है। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं।
घूमर लोक नृत्य का संबंध है। इसका सही जवाब है घूमर लोक नृत्य का संबंध राजस्थान राज्य से है। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। इसकी इमेज आप लोग देख सकते हैं घूमर नृत्य की। इसकी व्याख्या की बात करें तो यह राजस्थान का प्रचलित लोक नृत्य है जिसे भील जनजाति की स्त्रियां करती हैं। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, पांडवानी लोक नृत्य का संबंध है। इसका सही जवाब है छत्तीसगढ़। सी ऑप्शन राइट है। पांडवानी लोक नृत्य का संबंध छत्तीसगढ़ राज्य से है। सी ऑप्शन राइट है। इसकी व्याख्या की बात करें तो यह छत्तीसगढ़ राज्य में प्रचलित एकल लोक नृत्य है। इसका संबंध मूल रूप से पांडवों की कथा से है। तीजन बाई पांडवानी की प्रसिद्ध कलाकार हैं, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, भांगड़ा कहाँ का लोक नृत्य है? इसका सही जवाब है भांगड़ा पंजाब राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। भांगड़ा से संबंधित इमेज आप लोग देख सकते हैं। इसकी व्याख्या की बात करते हैं, यह पंजाब का लोक नृत्य है जो वहाँ के पुरुषों द्वारा किया जाता है। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, तमाशा किस राज्य का लोक नृत्य है? इसका सही जवाब है महाराष्ट्र। तमाशा महाराष्ट्र राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। तमाशा से संबंधित इमेज आप लोग देख सकते हैं। इसकी व्याख्या की बात करें तो यह महाराष्ट्र की नृत्य नाटिका है। इसे विकसित करने का श्रेय वंशीधर भट्ट को जाता है। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं, कुमायूं लोक नृत्य का संबंध है। इसका सही जवाब है कुमायूं लोक नृत्य का संबंध उत्तराखंड राज्य से है। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। कुमायूं लोक नृत्य से संबंधित इमेज आप लोग देख सकते हैं। उत्तराखंड के प्रमुख लोक नृत्य की बात करें तो गढ़वाली, कुमायूं, झोरा आदि यहाँ के प्रमुख लोक नृत्य हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, छपेली लोक नृत्य का संबंध है। इसका सही जवाब है छपेली लोक नृत्य का संबंध हिमाचल प्रदेश से है। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। छपेली लोक नृत्य से संबंधित इमेज आप लोग देख सकते हैं। इसकी व्याख्या की बात करें, धमान, छपेली, महाथू, नटी, चंबा, डंडा नाच आदि हिमाचल प्रदेश का प्रमुख लोक नृत्य है। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, डांडिया कहाँ का प्रसिद्ध नृत्य है? इसका सही जवाब है डांडिया गुजरात का प्रसिद्ध नृत्य है। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। डांडिया से संबंधित इमेज आप लोग देख सकते हैं। इसकी व्याख्या की बात करें, गरबा, डांडिया, भवई, लास्या आदि गुजरात का प्रमुख नृत्य है। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, मणिपुरी किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? इसका सही जवाब है मणिपुरी मणिपुर राज्य का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। इसकी व्याख्या की बात करें तो राखाल, नटरास, महारास आदि मणिपुर के लोक नृत्य हैं। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। मणिपुरी से संबंधित इमेज आप लोग देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, ओडिसी किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? इसका सही जवाब है ओडिसी उड़ीसा राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। इसकी इमेज आप लोग देख सकते हैं। इसकी व्याख्या की बात करें तो सवारी, धूमरा, पैका आदि उड़ीसा का प्रमुख लोक नृत्य है। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, लावणी लोक नृत्य का संबंध है? इसका सही जवाब है लावणी लोक नृत्य का संबंध महाराष्ट्र से है। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। इससे संबंधित इमेज आप लोग देख सकते हैं। इसकी व्याख्या की बात करें तो लावणी, नकटा, तमाशा, मौनी, लेजम आदि महाराष्ट्र का प्रमुख लोक नृत्य है। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, युद्ध नृत्य का संबंध किस राज्य से है? इसका सही जवाब है अरुणाचल प्रदेश। युद्ध नृत्य का संबंध अरुणाचल प्रदेश से है। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। इसकी व्याख्या की बात करें तो मुखौटा नृत्य और युद्ध नृत्य का संबंध अरुणाचल प्रदेश से है। इसे आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, यक्षगान किस राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है? इसका सही जवाब है यक्षगान कर्नाटक राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। इससे संबंधित इमेज आप लोग देख सकते हैं। इसकी व्याख्या की बात करें तो यक्षगान, कुनीता, करगा, वीरगासे आदि कर्नाटक का प्रमुख लोक नृत्य है। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं, कजरी किस राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है? इसका सही जवाब है कजरी उत्तर प्रदेश राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। इसकी व्याख्या की बात करें तो रासलीला, कजरी, नौटंकी, झूला आदि उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोक नृत्य है। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है।
आगे बढ़ते हैं, प्रसिद्ध चरकुला नृत्य किससे संबंधित है? इसका सही जवाब है प्रसिद्ध चरकुला नृत्य ब्रजभूमि से संबंधित है। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। इसकी व्याख्या की बात करें तो चरकुला नृत्य उत्तर प्रदेश के ब्रज क्षेत्र से संबंधित है। यह नृत्य होली के बाद तीसरे दिन पर किया जाता है। इस नृत्य में महिलाएं भगवान कृष्ण के गानों पर नृत्य करती हैं। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, मेघालय का लोक नृत्य है। इसका सही जवाब है लाहो। मेघालय का लोक नृत्य लाहो है। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। लाहो तथा बांग्ला मेघालय का प्रमुख लोक नृत्य है। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, कारागम धार्मिक लोक नृत्य संबंधित है। इसका सही जवाब है तमिलनाडु। कारागम धार्मिक लोक नृत्य तमिलनाडु से संबंधित है। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। भरतनाट्यम, कुमी, कोलट्टम, कावड़ी आदि तमिलनाडु के प्रमुख लोक नृत्य हैं। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। तो इस प्रकार से आज की यह वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। यहाँ से सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रश्न देखने को जरूर मिलेगा। आशा है यह वीडियो आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में शेयर करिए और कमेंट में लिखकर जरूर बताइए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।